हेई बारीज वागम तो माँ चैनल आरा हम पाक कूद न्यू वीडियो तो गाइस ये वीडियो हने वाली है दो टू रैसल मिया को लेकर और इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे ड़ू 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 की कुन उन चीजों के बारे में जुकरी ड़ू ड़ू को इस साल रोट टू रैसल मिया में या पिर रैसल मिया के अंदर बिल्कूल भी नहीं करनी चाहिए तो इंट्रस्ट नहीं की वीडियो होगी कुछ अलग ये वीडियो होगी तो इसको पूरे एंड तक देखना और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्स्क्राइब कर सकते हो तो तो ज गैनियल बैंट भी रैसल मिया वाली इन दोनों के मैच में एड हो सकते हैं जहांपर इदेब फिल्कूल भी इडियो नहीं करना चाहिए तो और यह होता है नहीं करना चाहिए तो पूरा मतलब मैच का मजा है वह खराब हो जाएगा पहली भात तो यह मैच ही नहीं होना ची सब्सक्राइब करते हैं इस वक्त दोनों में से कुल सा भी एक बंदा हार डिजर्व नहीं करता है पर अब इन दोनों का मैच हो चुगा है तो एक मैक तो तो हारना पड़ेगा तो इसलिए डोंग नो करने वाली है किसको जुताने वाली है चांसे के जादा है बट एक चीज को नहीं करना चाहिए और ये मैच वन-on-one ही रहे तो जादा बैटर है दूसरी चीज के ओपर और यह जो दूसरी चीज है यह है ब्रॉक लेस्नर की रिटर्न अब सब यहां पर स्पेकुलेशन लगा र है यहां पर कुछ भी गैरंटिन होता है कुछ भी है अंगरन सब야त साथ मैच στο करने के वापस लोग ब्ला नहीं होते हैं और यह współ dari यह सालों से लोग इस मैचछा का मौका है कोई भी इस मैच काHis कों कोई और फ म diss नहीं करती है इस साल नहीं कराती है रसलमिया से पहले तो यह एक ऐसी चीज़ा जो कि बहुत ही खराब होने वाली है चलते हैं अगली चीज़ के उपर और यह है डू मैकंटैर और सीमस के बीच में एक बार फिर रसलमिया के अंदर मैच नहीं होना चाहिए अब मैं यह अगर डूली इस मैच को बनाती पहले ज़्यादा मज़ा आता बड़ डूली ने इस मैच को रॉक के अंदर ही करा दिया क्लीम करवा दिया और का सी कंमाल का मैच करवा दिया तो अब जो एनव एक्साइटमेंट डेसलमियाक वाले मैच के अंदर नहीं रहेगी तरी जितनी ह किसी चीज़ें जो की बहुती खराब आइडिया डूलोवी का हो सकता है चलते अगली चीज़ के अपर और ये है कि डंई डंई लग लिग को जो डंई डंई चींपेंप मैच है उसको और ओन मैच ही रहने देना चाहिए ट्रिपल स्काइट मैच के ये काफी जादा चांसे आ रहे थे कि भाई, Drew McIntyre, Brock Lesnar वर्सिस Bobby Lesnar का मैच हो सकता है, पर अगर ये मैच हुआ तो भाई, बिल्लकुल ही खराब आइडिया होगा ये WWE का, जैसे कि भाई, Brock Lesnar वर्सिस Bobby Lesnar का मैच के ना, इलावा आप कोई मैच नहीं देखना चाहोगे इससल, बिकॉस अब ये मैच जो है न, इतनों टाइम से लोग वेट कर रहे थे, तो अब ये मैच होना ही चाहिए, भले ही Drew McIntyre काफी कमाल के रैसलर है, बट ये जो मैच है और इसकी वजह से फैंस जो है, वो थोड़ा सा डिसपॉइंटेड है, अब अगर WWE को Fiend की रिटर्न को इतना जादा टाइम लगाना था तो फिर या, Randy Orton को कहीं और स्टोरी लाइन में डाल सकते थे और उसके बाद सड़नली फिर सर्प्राइज रिटर्न अगर हमें Fiend की दिखाते चाहिए, जितने समय के बाद दिखाते तो फिर लोगों को इतना फरक नहीं पड़ता सकता है अगर सभी टाइम पर हो हमारा बना रहता तो फिर इंट्रेश्ट इंडर टृ सब्सक्रांइब तो फिर उसके बाद वो चाहे रिटर्न करें चाहे कुछ भी करें इंटरंस जो है वो फैंस का कम हो जाएगा तो इसलिए फीन की रिटर्न जो है वो रोट तो रेसल मिनिया के अंदर अब तो हो ही जानी चाहिए और क्या कमाल को मैस था क्या कमाल किस मैच के अंडिंग थी बड़ फिर से हम इस मैच को नहीं देखना चाहेंगे तो शार्ड लेट लिपर मतलब हर साल जब भी रैसल बनी आता है तो पहले है कि वुमेंस डिविजन के अंदर उनको वो मैच मिली जाता है तो यहां पर वो मैच नहीं मिलना चाहिए आसका को कोई better opponent मिलनी चाहिए और उसमें से नाम जब रिया रिपली का जादा आ रहा है कि रिया रिपली शायद वो हो सकती है और अगर रिया रिपली होती है तो फिर जादा मज़ा आगा अगर WWE का यह अभी भी प्लान है और यह आइडिया है और अगर WWE करना चाहती है तो यह बहुत खराब decision है ना WWE का अब Drew McIntyre यह दो बार champion बन चुके हैं मुझे नहीं समझ आ रहा है कि यह जो बाते चल रहे हैं इतने समय से कि भाई Drew McIntyre को एक बार फिर से champion बनाना है WrestleMania में जो पिछले साल audience के साथ वो नहीं कर पाए इस बार audience होगी तो इस बार उनको champion बनाना है वही चीज़ दुबारा से recreate करनी है मुझे समझ नहीं आ रहा है कि यार एक बंदा जब champion बनता है ना पहली बार वो जो feeling आती है उसके चहरे पे जो feeling होती है जो audience को इसके लिए खुसी महसूस होती है वो तीसरी बार champion बनने में आएगी कि नहीं भले उस time audience थी या नहीं थी बट वो time चला गया है अब वो चीज जितना मर्जी अच्छी acting वहाँ पर करने की कोशिश करें बहले ही जितना मर्जी emotional वह चीज वहाँ पर दिखाने की कोशिश करें बट जो पहली बार बनने में champion जो emotion आता है चाहरे पर जो feeling होती है वह वाली दुबारा से नहीं आ सकती चाहे जितना मर्जी WWE ट्राय करें तो बहुत गलत आइडिया अगर WWE ये ट्रू मेकंटार के साथ करना चाहती है अगर कोई और रीजन है उनको champion मनाने का तो फिर एक अलग चीज है बट अगर WWE का ये रीजन है कि यार उस वक्त फैंस नहीं थे तो इसलिए हम इस चीज़ को दुबारा से recreate करें तो वह बिल्कुल भी नहीं हो पाएगा बॉबी लैसले से championship बिल्कुल भी नहीं ले जानी चाहिए रैसल मीनियक के अंदर चावर ट्रू मेकंटार हो या फिर कोई और हो इस वक्त बॉबी लैसले डिजर्व करते हैं अच्छा title reign और ट्रू मेकंटार के पास आगे मौका मिलेगा यार उनको आ इस अधाप इस वीडियो थे उर्टम करते हैं इस फिल आग फोला हम करते हैं पर एंदे मिलेंगे बहुत देखना यह और इंट्रूस्टीं वीडियो के साथ सब्सांदार गाइस अपना खेयाल रख ठोपने कर्वालारों तायाल रख हो की फानिक फाया रूर्स को सोभीज झाल झाल झाल